चांदी की बात करते हैं दोस्तों सिल्वर जो है वो हमने बात करी थी 71,000 के आसपास जा सकता है और 70,000 के उपर तो वो आ चुका है बाटम का भी है जो है वो हमने जिक्र किया था अब यहाँ पर ऐसे मुकाम पर सिल्वर खड़ा है जहां पर हमें थोड़ा सा संबलना चाहिए कब क्या कैसे क्या करना चाहिए डिसकेशन कर लेते हैं तो 68,900 जो है वो सिल्वर के लिए सपोर्ट का काम करेगा दूस्तों अगर हम यह सपोर्ट नीचे सिल्वर में काड़ देते हैं तो फिर 68,550 का लेवल देखने को मिल सकता है वो लेवल अगर नीचे की तरफ जो है वो सिल्वर काटता है तो फिर 68,050 फाइनल रहेगा फाइनल लेवल काटने के बाद 67,650 से लेके 67,300 के जो लेवल है वो आमें देखने को मिल सकते हैं तो सपोर्ट के ऊपर जो है वो दोस्तों हमें खास ध्यान रखना होगा सिल्वर में अब बात करते हैं दोस्तों उसके टार्गेट रखे कब एकजिट करें सबसे बड़ी हमारी दिक्कत यह होती है ट्रेड करने के बाद कि टार्गेट क्या रखे निकले कब उसका भी स्वालुशन जो है वो दोस्तों मेरे जो इंडिकेटर है मेरा जो ट्रेडिंग सटप वह आपको दे सकता है अगर आप इसको ज चलते हैं तो दुबारा जो है वो हमें 69,000, 950, 70,000 के आसपास का लेवल देखने को मिल सकता है वो लेवल उपर काटने के बाद 70,450 फाइनल लेगा उसके उपर 70,800 से लेके 71,350 का लेवल देखने को मिल सकता है यहां पर आपको दूस्तों एक चीज़ वार बताते जा रहा 77,350 का जो लेवल है वो बहुत ही एहम है वो लेवल अगर उपर की तरफ काटके सस्टेन करता है जुकता है टो लेवल के उपर वन दे का और सुक्रवार का भी फाइनल ग्लोजिंग विकली तो फिर स्वाट से अवोइड कर देना क्योंकि वो लेवल के उपर यह बहुत ही ज जब यह शिल्वर 64 65 के आसपास चल रहा था यहां पर यह लेवल के आसपास तब बहुत सारे दोस्तों को यकिन नहीं हुआ था लेकिन अभी दिरे दिरे यकिन होगा कब होगा जब 71,350 के लेवल के उपर जाके शुक्रवार का क्लोजिंग हो जाएगा तब की चर्चा कर रहा ह दोस्तों मेरी बातों को जो ए वो ध्यान से सुनिए वीडियो को दो बार तीन बार भीपीट कर के सुनोगे तो आपको जो ए वो सईजानकारी मिल जाएगी कि क्या होगा कैसे होगा क्योंकि मैं सीधा साफ बोल देता हूग यह हो सकता है इसकी संभाव नहें कोई गुमा फि पिझ feature आपको जरूर होगा अब मिलते हैं दोस्तो अगले वीडियो के अंदर वीडियो अच्षा लगा हो तो लाईक जरूर कर देना अपने दोस्तों के अज़ार शैर कर देना चैनल पे पहले बार आयो तो शब्सक्राइब जरूर कर लेना वीडियो सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद